आप कनक यादव हैं, एक और सुपरस्टार हैं खेसारी लाल यादव। हमारे साथ भोजपुरी फिल्मों की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री कनक यादव हैं और प्रोड्यूसर भी हैं। इनकी एक फिल्म आई थी रब्बा इश्क ना होए और दूसरी फिल्म अभी हाल में ही आ, प्यार तो होना ही था, जो सोशल मीडिया पे काफ़ी चर्चे में है। तो मैडम को सबसे पहले तो प्रभु श्री राम की नगरी में इनका स्वागत करते हैं, उसके बाद जानते हैं आज क्या धमाल मचाने वाले हैं। मैडम बहुत बहुत स्वागत है।
आप सभी को मेरी यानी कनक यादव की तरफ से प्यार भरा नमस्कार और आप सब खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और अयोध्या आकर मैं पहली बार अयोध्या आई हूँ और राम भगवान की नगरी में आई हूँ, तो सबसे पहले मैंने यहाँ दर्शन किए हैं हनुमानगढ़ी के।
जी। अच्छा, दर्शन हो गए हैं। अरे वाह।
जी <laughs> क्योंकि मेरा मानना था कि मैं पहले यहाँ यहाँ पर आऊँ और फिर दर्शन करूँ।
जी।
और मैंने हनुमानगढ़ी के भी दर्शन किए और अयोध्या पूरा घूमा, फिर जन्मस्थली भी मैं गई। बहुत अच्छा लगता है जब आप किसी आध्यात्मिक जगह पे आते हैं।
जी, कैसा लगा अयोध्या में आकर आपको?
मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं दिल से ये बात कहूँगी कि पावन नगरी अपने आप में इतनी भव्य होती है, चाहे जैसी हो, आपके मन में वो सुकून, वो शांति रहती ही रहती है।
अयोध्या में सभी कलाकारों को बुलाकर सम्मान देना ये अपने आप में एक बड़ी बात है और उसके साथ एक बड़ा ब्रांड का नाम जुड़ जाना, तो भोजपुरी सिनेमा का कितना विकास होगा, आप कैसे देखती हैं इसको?
देखिए, जैसे कि भोजपुरी जो भाषी लोग हैं वो भाषा हर जगह बोली जाती है और अयोध्या में अवधी बोली जाती है, जो मिक्सचर ऑफ भोजपुरी और अवधी है।
हम्म। जी। हाँ।
और बहुत फ़ायदा होगा इससे कि जो लोग अभी जो लोग भी अगर नहीं जुड़ पाए हैं भोजपुरी सिनेमा से या दूर हैं, गाने ज़रूर सुनते हैं, बट यहाँ जब अपनी नगरी में हम जैसे सितारों को देखेंगे तो और भी अपनापन उन्हें महसूस होगा, क्योंकि अभी तक तो एक दूरी थी, वो देख नहीं पा रहे थे, मिल नहीं पा रहे थे, पर आज आप सब लोग हमको लाइव देख पाएंगे, आमने सामने देख पाएंगे, जो आप लोग हमको यूट्यूब पे, फिल्मों पे, थिएटर्स पे देखते हैं।
हम्म। जी।
और भोजपुरी इससे बहुत ग्रोथ करेगी, क्योंकि कोई भी सिनेमा हो, बिना आप लोगों के, जो हमारी आम जनता है, जनता जनार्दन के आगे तो कुछ भी नहीं होती है।
जी।
अगर जनता जनार्दन चाह ले कि भाई मुझे कनक को आ, कनक करना है, हाईलाइट करना है, तो वो आप ही लोग कर सकते हैं। तो भोजपुरी सिनेमा के लिए तो बहुत गौरव की बात है ये।
कनक जी, भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में इन दिनों में बड़ा कंट्रोवर्शियल बयान आ रहे हैं। आप कनक यादव हैं, एक और सुपरस्टार हैं खेसारी लाल यादव।
जी।
अभी हाल ही में Facebook लाइव के ज़रिए लाइव आकर खेसारी जी ने कहा कि मुझे सुशांत सिंह राजपूत बनने पर मजबूर मत करो। वहीं उनकी जो पार्टनर सबसे सुपरहिट जोड़ीदार रही काजल राघवानी कहती हैं कि खेसारी धोखेबाज है। तो आप कैसे देखती हैं, ताकि आप भी एक प्रसिद्ध अभिनेत्री हैं?
देखिए, उनकी जो मैं जानती हूँ केमिस्ट्री बहुत पुरानी है और मैं इतना ही कहूँगी किसी उनका ये अपना पर्सनल मैटर है और किसी भी कलाकार के पर्सनल मैटर पे ना जनता को घुसना चाहिए, ना किसी को घुसना नहीं चाहिए।
हम्म।
और उन लोगों से भी मेरा उन सबसे आग्रह भी यही है कि भाई जो भी आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग है, जो भी अगर है या नहीं है या लोगों ने क्रिएट की है, क्योंकि इसकी सच्चाई मुझे नहीं मालूम है, तो मैं इस पर कमेंट नहीं करूँगी कि काजल जी जो बयान दे रही हैं वो किस सेंस पे कह रही हैं, क्योंकि हर चीज़ के कई सेंस होते हैं।
जी। जी।
अब वो समझदार के ऊपर होता है कि वो किस सेंस से उसको ले रहा है, मीडिया किस सेंस से उठा रही है या उन्होंने किस सेंस से उसे कहा है, उसका तरीका क्या था, उसकी कहते हैं ना कि जब आप कोई चीज़ सुनते हैं तो सुनने सुनने में भी फेर हो जाता है।
जी। जी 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 जी।
हो सकता है उन्होंने वो किसी और चीज़ के लिए कहा हो, किसी और संदर्भ में कहा हो, और हो सकता है जो वो कह रहे हैं वही कह रहे हों, तो उनसे तो मैं यही कहूँगी।
हम्म। आ, आप किसके पक्ष में हैं?
आ, मैं दोनों का ही, क्योंकि दोनों ही जो तराजू हैं वो एक साथ काम कर चुके हैं, तो मैं किसी को कम किसी को ज़्यादा नहीं कहूँगी।
जी।
दोनों की ही गलती होगी।
अच्छा।
जब भी लड़ाई होती है तो एक तरफा कभी लड़ाई नहीं होती है, लड़ाई दोनों की गलती से ही होती है।
हम्म हम्म।
मैं इतना जानती हूँ कि लड़ाई जब भी होती है वो एक तरफा नहीं होती, कुछ गलतियाँ आप में होंगी, कुछ उनमें होंगी।
हम्म।
बट इतना ज़रूर कहूँगी कि सुशांत सिंह जी का जो केस है वो डिफरेंट है और वो अलग है, उसको इसमें ना लाया जाए।
तो ये तो सुपरस्टार खेसारी लाल यादव ही कह रहे हैं।
जो भी मैं इसीलिए कह रही हूँ कि वो चीज़ें उन्होंने भावनात्मक रूप से बोल दी होंगी, उसको ना लाया जाए। वो अब जा चुके हैं इस दुनिया से और उनकी आत्मा को शांति मिले।
जी।
और खेसारी जी से ये कहूँगी कि आप इतने कमज़ोर नहीं हैं जितना मैं आपका बैकग्राउंड जानती हूँ। आप बहुत छोटे घर से आए हैं, गरीब किसान के बेटे हैं।
हम्म।
आपने जो इंटरव्यूज़ दिए हैं या जितना मैं आपके बारे में जानती हूँ खेसारी जी के बारे में कि वो लिट्टी चोखा से बेचकर एक आम लड़का जो गायक था, जो अपना एक करियर बनाता है, वो इतना कमज़ोर नहीं हो सकता है कि किसी के दबाव पे आकर या आज की परेशानियों में जूझ कर ये कहे कि मैं आत्महत्या का जैसा शब्द निकाले।
जी जी।
तो वो इतने कमज़ोर नहीं हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग हैं। फ़्लो फ़्लो में इंसान बहुत कुछ कह जाता है। मैं भी कह दूं कि नहीं, लड़ाई हो जाती है, मैं तुझे देख लूँगी, मैं तुझे, इसका मतलब ये नहीं कि मैं देख लूँगी।
जी जी।
तो फ़्लो फ़्लो में उन्होंने कह दिया होगा।
लेकिन एक सवाल तो बनता है मैडम, ताकि काजल राघवानी हो चाहे खेसारी लाल यादव हो, कि इनके तमाम जो दर्शक हैं भोजपुरी भाषा सुनने जानने समझने वाले 40 करोड़ से ज़्यादा की संख्या है, जो जिनके लिए प्रेरणा है, चाहे वो काजल राघवानी हो चाहे खेसारी हो, तो और भी तमाम लड़कियां जो फिल्म इंडस्ट्री में आना चाहती हैं और वहीं एक भोजपुरी फिल्म की सुपरस्टार अभिनेत्री कहती है कि मेरे साथ धोखा हो गया है, एक हीरो कहता है मैं आत्महत्या कर लूँगा, तो कहीं ना कहीं उन लोगों का भी तो मनोबल टूटेगा।
जी। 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 हाँ, ये बिल्कुल है। और देखिए, जब बहुत सारे बर्तन होते हैं, खटकते हैं, लड़ाई होती है, और पर जो लोग इस फिल्म इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, सबसे पहले तो मैं उनसे यही कहूँगी कि आप एक जो एक्टिंग का प्रशिक्षण ज़रूर लें।
जी। जी।
किसी के दिखावे में आकर, किसी के कि भाई वो सुपरस्टार है तो आप आप बन सकते हैं, बट उसके पीछे उन्होंने मेहनत कितने की है वो आपको देखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। मेहनत।
क्योंकि आप वो मेहनत करिए अपने ऊपर, आपको कि आ, किसी की सपोर्ट की ज़रूरत नहीं, आप मेहनत करेंगे अपने ऊपर, आपके जो अगर आप एक्टिंग कर रहे हैं, कोई आपको एक्टिंग में फेल ही नहीं कर पा रहे तो डायरेक्टर की मजबूरी है कि वो आपको लेगा ही लेगा, चाहे वो फिर काजल राघवानी हो या काजल राघवानी जैसी कोई भी आम लड़कियाँ हो, मेरे जैसे भी कोई भी आम भी लड़कियाँ हों, मैं सबके लिए कहूँगी कि सब अच्छे हैं, बट हाँ आप पहले अपना फोकस करिए, अपना चयन करिए कि आपको आर्ट एक्टर ही बनना है या नहीं बनना है।
जी। कोई भी। हम्म। जी जी। हम्म।
आप उसकी मेहनत जो पीछे होती है, कहते हैं ना दिया जलता है रोशनी सबको दिखाई देती है, पर दिए के नीचे अंधेरा किसी को दिखाई नहीं देता। वो अंधेरा इसका मतलब नेगेटिविटी नहीं है, वो अंधेरा उस दिए का हार्डवर्क है कि वो जल जल के आपको रोशनी दे रहा है।
बिल्कुल। राइट।
तो वो हार्ड वर्क हार्ड वर्क आप करिए, अपनी पर्सनालिटी पे काम करिए, अपनी एक्टिंग पे काम करिए, एक्टिंग सीखिए अपने ऊपर का, और उसके बाद आइए तो किसी की ज़रूरत नहीं है कि ना उनका मनोबल टूटने वाला है।
जी।
हज़ारों लड़ाइयाँ होती हैं, हज़ारों चीज़ें होती हैं, घर में भी होती हैं, दो दिन लड़ाइयाँ होती हैं, चौथे दिन सब एक साथ बैठ के चाय पी रहे होते हैं, हंसी मजाक कर रहे होते हैं, तो ये छोटी मोटी लड़ाइयाँ होती रहती हैं।
जी।
आप आगे भी देखेंगे उनकी फिल्म आ रही हो तो कहेंगे अरे ये तो दोस्त हो गए, तो उनमें ना पड़िए, अपना काम करिए।
अच्छा। हाँ। कनक जी, आप एक लड़की हैं और तमाम लड़कियां आपको फॉलो करती होंगी।
जी।
जो लड़कियां भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में काम करना चाहती हैं, एक्टिंग करना चाहती हैं, मॉडलिंग करना चाहती हैं, एक्टर बनना चाहती हैं, उनके लिए फिल्म इंडस्ट्री कहा जाता है लड़कियों को बड़ा दिक्कत से गुजरना पड़ता है। कितना सेफ है ताकि आपने उस चीज़ को महसूस किया होगा, तो कितना मुश्किल है जो नई लड़कियां आना चाहती हैं इस इंडस्ट्री में?
देखिए, कोई भी लड़का हो या लड़की हो, मैं दोनों की बात करती हूँ हमेशा, और मैं खुद भी लड़की हूँ, पर इसका मतलब ये नहीं है कि जितने लड़के बराबर हैं उतनी लड़कियाँ भी बराबर हैं।
जी। हम्म। हम्म।
आज हमारी सोसाइटी में सिर्फ लड़की लड़की बात करते हैं, बट ऐसा नहीं है, हमारे घर में भाई भी होते हैं और बहनें भी होती हैं।
हम्म।
मैं दोनों के लिए कहूँगी कि आप अगर इस फील्ड में आते हैं तो पहले प्रिपेयर रहिए कि आपको ठोकरें खानी पड़ेंगी। ऐसा नहीं कि आते ही आप स्टार बन जाएंगे, आते ही आपको मूवी मिल जाएगी और आप सोचेंगे छः महीने में मैं तो बस बड़ी बड़ी फिल्में कर रहा हूँ।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म
ऐसा बिल्कुल नहीं है। रातों रात कोई स्टार नहीं बनता है, और रातों रात आप ये सोचें कि महल बंगला बन जाए, चार गाड़ियाँ, मीडिया आपके पीछे हो, तो ये बिल्कुल असत्य है, मिथ है।
हम्म।
आप मेहनत करिए, आपको प्रोजेक्ट मिलेगा, आपकी मेहनत सराही जाएगी तो आप स्टार ज़रूर बनेंगे।
पेशेंस रखना ज़रूरी है।
बिल्कुल, आप में क्या कहते हैं, धैर्य होना बहुत ज़रूरी है। मैंने धैर्य रखा है। लोग नेगेटिव भी आपके बारे में बोलेंगे, बट हाँ, आप बिना तैयारी करके आएंगे तो फिर कोई भी बोलेगा। तैयारी करके आइए, उसके बाद भी लोग नेगेटिव बोलते हैं, उस नेगेटिव को धारण करना सीखते हैं।
जी जी।
भगवान शिव की तरह जहर को पीना सीखिए, और जहर के पीने के बाद जो अमृत आपको महसूस होगा वो आपको मिलेगा ही मिलेगा।
हम्म। अच्छा, जोड़ियों की बात हो रही है तो Kanak Yadav को किसको अपना जोड़ीदार मानती हैं, चाहे तमाम जो हीरो हैं किसके साथ काम करना पसंद करेंगी, कौन ताकि बड़े एक्टर जो हैं भोजपुरी में, तो किसके साथ आपको अच्छा लगता है या किसके साथ फ्यूचर में काम करना चाहती हैं?
आ, भाई ये मेरी जनता बताएगी। खैर मैं मैं तो सभी के साथ अपनी जोड़ी बनाना चाहूँगी और चाहे वो पवन जी हों, दिनेश जी हों, khesari हों, चिंटू जी हों, कल्लू हों। कल्लू के साथ तो ऑलरेडी बहुत सारी फ़िल्में आ चुकी हैं, या और भी जो हमारे स्टार कास्ट है, प्रमोद प्रेमी जी हों, रितेश पांडे जी हों, और भी जो नए नए कलाकार हैं, मैं तो सबके साथ काम करती हूँ।
जी जी। जी।
मेरी जोड़ी हमेशा एक साइड खाली रहती है, बस वो जनता जाने कि भाई अगर जनता वोट करना स्टार्ट कर दे कि कनक जी को खेसारी के साथ काम करना है या दिनेश जी के साथ काम करना है, तो कौन लेने से मना करेगा। जनता मुझे प्यार देगी तो प्रोड्यूसर की मजबूरी हो जाएगी मुझे अपनी फिल्म में लेने के।
हाँ।
और सबसे कहूँगी कि सब अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए, अभी भी कोरोना गया नहीं है, आप अपनी सेहत को बनाए रखिए, मास्क पहनिए, सैनिटाइज ज़्यादा मत करिए, हाथ को साबुन से ज़रूर धोइए, सैनिटाइज़र ज़्यादा करने से भी नुकसान हो रहा है, तो आप साबुन का इस्तेमाल करिए, हैंड वॉश करिए और दूरी, उचित दूरी जैसे हमारी बनी हुई है तो एक उचित दूरी आप बना के रखिए।
जी जी। हाँ हाँ।
आप भी जानते हैं, मैं ज़्यादा रिपीट नहीं करूँगी।
अब दो बात भोजपुरी में हो जाए, कहें कि आप भोजपुरी की अभिनेत्री हैं, तो जब तक भोजपुरी नहीं बोलेंगी तब तक हमारे दर्शकों को मज़ा नहीं आएगा।
जी। रउआ लोग कैसन बानी, मस्त बानी ना? अब हम हमरा के तो लोग जाने रहे लोग हैं।
<laughs> तो
तो ये है, थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें हैं और जब फ़्लो में होती है, जब मैं करती हूँ काम तो फ़्लो में निकल जाती है, क्योंकि मेरा टंग बिल्कुल भी नहीं है, मैं बिहार से नहीं हूँ, आपके उत्तर प्रदेश से ही हूँ, आपके अपने शहर से ही हूँ मैं, अयोध्या के पास कानपुर से ही हूँ और एनसीआर रीजन में रही हूँ, तो दिल्ली नोएडा में आप जानते हैं इस भाषा का चलन नहीं है, इस कारण जो है मेरी ज़बान पे बिल्कुल नहीं है।
जी जी। जी जी। जी। ओके। जी जी। जी। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
<laughs>
बाकी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें समय दिया। तो ये कनक यादव जी, भोजपुरी की सुप्रसिद्ध अभिनेत्री।